दोस्तों नमस्कार और दोपार के बच चुके हैं अभी दो बज के 47 मिनट तो गुड आफटर नून हो गया और आज हम चल रहे हैं एक दोस्त से मिल के आते हैं तो हमने घच चलो कार ही निकाल लेते हैं तो अभी प्लान क्या है कि यहां पर एक परवेज भाई है यूपिया साइडिसी में और लोकल यूट्यूबर है तो सोचने थोड़ाज मुलाकात हो जाए एक दो दिन पहले बात होई थी और कई दिन से प्लान बन रहा था समय मिल नह आते हैं देखते हैं उनका डेरी फार्म भी है और आपको डेरी फार्म भी दिखा देंगे और मुलाकात भी हो जाएगी तो आई चलिए चलते हैं आगे की वोड़ा तो भाई हम परवेज भाई कहां पहुंच गए हमारे यह रहे परवेज भाई है यह कौन सी मसीन है किस है बहुशा बनाती है क्या है आच थाक कि मसीन लेकिल काफी दिन से काम नहीं कर रही तो देखना वाई में अच्छ था जैसे जंग होंग लग गया इसमेन लगर काफी दिन से योज माज दिन को अंदर शी में निकाला है एक मशिटा अच्छा यह सोनाली का बड़ा दमदार वाला है 60 होर्स पाउर सबसे ज्यादा पाउर्फुल यही अच्छा यह है जैंग बुलो जाके मोटर बन कर दें तो यहां से दूद कहां जाता है यहां वालक है अच्छा है हो कर दोल भाए का दोल तोफ और भाए स्कली गाए की अच्छा पैटालीश करेट चलना होगा नहीं पचास के वर दो ओंади है 5.50 जा बड़ा करें चालीश होanno है हहां सब्सक्राइब हमारे कर into the तो दो लड़के रहते पर्मनें देस है तो बगल में जमीने किसकी है जो खाली पड़ी है यह यूटे साडिसी है जो जाली है ना उसकी आगे टार लगा इसके बाद मेरा इसके बाद यहां सवार तक करी करी चार पांज दीगे में अपना यह तो भी कितने दिन का बच्चा हो गया यह वाला जाइ महीने का गाय का ही लग रहा है कितनी गाय है इसमें चार गाय है एक दो तेन बोशे का पूरा धेर लगा रखा रहे हैं यह खरीदना पड़ता होगा ना नहीं अपने पास बूसान हो सीन है ना खोद ही हम लोग बना ल पान दो साथ दोनो दस ग्यारा बारा तेरा शब्दा अरे चोटे बच्चे मिला के तीस-पैंतिस जानुवर है तीस-पैंतिस-जानुवर है अच्छा यहां से मतलब कहीं-कहीं देखा है मैंने इसमें पानी के कनेक्शन लोगों लगवा दिया है ले बहुत है वहां पंजा कितना दूद निकलता है अपने हाँ निकलता था अब एक दिन में हाँ अभी तो कम हो गया होगा नहीं अधा हो गया है अजय इसको यह सेड बनाने में यहां से वहां से लाग देड़ लाग दोनों मिला कि ना जानवर एक भायस की कीमत भी पचाहँ जार से कम नहीं होगा नहीं हो नहीं है पैसट सब्सक्राइब इनकी वह भी तो होती है इनकी वाराइटी का नाम भी होता है मुर्रा नसल की मुर्रा मुर्रा नसल की मुर्रा हर्याना वे जादा मिलती है क्या साहता है नहीं हर्याना की जो पीवर मुर्रा है यहां पर वो मिल नहीं पाती है लेकिन फिर भी मंदब की मुर्रा का ज्यादर तर परसंटेज है तो किवल आपका तो पुरा दूद यहीं य तो लड़का जब है अपने पास तो भेज इतने घरिव चालाए तो अगर गाविन बच्चा दे दी या बच्चा फेक दिये ना तो जीरो अगर दूद दे रही तब भी अभी आप इमान के खें यह मँदी तो यह बारा आयार पंद मुद देने पर यह वाली पिर यह पर भीट ये रही जो देडी प्रबी असलम स्का हो बच्षा उगैंग अभी आप इसी से कहते हैं देसी का जो है दूद कम ही होता है अगर आठ लीटर यह दे रही है साहिवाल अच्छा हाँ हाँ वह अलग वेराइटी ने उदर वाली है यह अच्छा यह ज्यादा पर्सेंटेज है इस एफ क्या होगा फॉलिस्टीन फ्रीजियन करके एक मनलब की रश्यन हमें लिए रश्यन का ही अच्छा ने मैं तो अभी तक यह समझ रहा था कि साइद इंसुरेंस का होता होता होगा इंसुरेंस का भी होता है रखा है अच्छा यह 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 इसका बहाइं है अच्छा यह जी होगे बिल्टेख सब्सक्राइब ट्रेक्टर इधर भी दिख रहा है आपका यह दो ट्रेक्टर अपने बास दोनों साथ तो भाईया इतने लोगों का दूद दूहने के लिए कैसे दूहते हो आप हाथ से ही तीन लोग है और असल में क्या इतने जानवर हैं लेकिन सब दूद नहीं देते ना कुछ तो कुछ त दूद देने वाली में से हैं कुछ चाल लीटर कुछ पांच लीटर अच्छा अब कुछ जो है आठ लीटर कुछ दस लीटर तो पता नहीं चलता उसमें और एक दिन का हो तो पता चले और डेली डेली तो हभी पढ़ आती है तीन तीन लोग रहते हैं यह बोल ला है इसको पहचानते देखते ही जो है थोड़ा डर रही है खुद अपने आपको डर रहेंगी है हां डर रही है यह कपिला को पशुआ है कपिला को पशुआ है और यह धान की पॉलिस चलाते हैं आता चलाते हैं तो अभी भाई जो है क्या हो रहा है कहा इधर से तो यहां पर जो फार्म हाउस है यहां से गोबर हटाने का काम सुरू होगा और परवेज भाई भी हमारे साथ है तो यह मतलब है अच्छे इसमें डाल देंगे भर देंगे अच्छा पकड़ने की बना रहता है अभी जानवर देखे इधर दोर थे सब इकठे आ गए तहां लग रहे हैं कि हाँ पूरा भर गया है अबने तो यह ट्रैक्टर से गोबर हटाएंगे एक बार में इतना तो यह गोबर का आप क्यों नहीं वह बनवा देते एक जैसे वह आता ने मैं पर नी कंपोस्ट भी बना सकते हैं या वह क्या नाम है जैसे गास जो बनती है गोबर गैस प्लिप्ष नहीं बिलपुल नहीं सबस्दिया है मतलब कि अभी हम तो खुद के ले लेकिन जैसे लेकिन सक्सेज नहीं है वो, पुछ दिन बाद वो रब गड़ जाता है अग वहाँ काफी गोबर इकट्था हो गया है क्या? हाँ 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 है यह है पूरे हैदर गाउं कठाउरा के पास मैं है तो UPS IDC की जो दिवार है बिल्कुल बगल में है और यहीं बगल में है पूरे हैदर गाउं अगर चलो अच्छा मौका है भाई से मिलने का परवेज जी से और परवेज भाई से मुलाकात हो गई और घर हमने देखी लिया है बिल्कुल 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 तो अभी चलते हैं यहां से आज के वीडियो कैसा लगा? कमेंट करके जरूर बताएं और अच्छा लगे तो दोस्तों को सेयर कर लिजिए गा चैनल पर नहीं सब्सक्राइब कर लिजिए और इसी के साथ आज के वीडियो क्लोज करते हैं थैंक्यू बाबाई